हेलो एवरीवन, आज हम class 10th का चैप्टर 8 trigonometry को डिस्कस करेंगे। तो आज हम लोग बिना टाइम वेस्ट के अपने इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। क्लियर? तो सबसे पहले यहाँ पे trigonometry, तो सबसे पहले हम लोग trigonometry का मीनिंग समझेंगे। trigonometry मीन्स होता क्या है। देखिए, तो trigonometry में यहाँ पे अगर हम trigonometry में देखें तो trigonometry में यहाँ पे ट्राई है, और ट्राई मीन्स क्या होता है? थ्री। ट्राई मीन्स क्या होता है? थ्री। ग्नो मीन्स क्या होता है? साइड्स। ग्नो मीन्स क्या होता है? साइड्स। एंड मेट्री मीन्स क्या होता है? Measurements. Metric means measurement. Clear? So three sides measurement. हम लोग इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे? थ्री साइड्स का मेजरमेंट। और थ्री साइड्स किसमें होंगे? ट्रायंगल में होंगे। थ्री साइड्स किसमें होते हैं? ट्रायंगल में होते हैं। मतलब हम यहाँ किसके बारे में पढ़ेंगे? यहीं ट्रायंगल्स के बारे में। सपोज एक ट्रायंगल है तो ट्रायंगल में कितने साइड होते हैं? Three sides. क्लियर? लेकिन trigonometry में, trigonometry में हम ट्रायंगल्स के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन किस ट्रायंगल में के बारे में पढ़ेंगे तो वो हमारा है राइट एंगल ट्रायंगल। मतलब trigonometry में हम जैसे हमारा एक्यूट एंगल ट्रायंगल होता है, obtuse angle triangle, right angle triangle, तो हम लोग इस चैप्टर में, trigonometry चैप्टर में हम लोग किस ट्रायंगल्स के बारे में बात करेंगे? राइट एंगल ट्रायंगल्स के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले trigonometry मींस इस चैप्टर में, इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है? ट्रायंगल्स के बारे में पढ़ना है, क्योंकि ट्रिग्नो trigonometry का मीनिंग ही क्या होता है? थ्री साइड्स मेजरमेंट। और थ्री साइड्स किसमें होंगे? ट्रायंगल्स में होंगे। और थ्री साइड्स का मेजरमेंट देखो, एक ट्रायंगल्स में क्या होते हैं? थ्री साइड्स होते हैं, थ्री एंगल्स होते हैं। क्लियर? तो हम इन्हीं को क्या करेंगे? मेजर करेंगे। क्लियर? सो ग्रीक वर्ड्स में अगर हम लोग ये देखें कि ग्रीक वर्ड्स में trigonometry का मतलब क्या होता है, तो जैसे हमने बताया कि थ्री साइड्स मेजरमेंट, और इसमें ट्रिग्नो में ग्रीक वर्ड में हम लोग ट्रिग्नो, ट्रिग्नो मीन्स बोल, बोलते हैं ट्रायंगल्स। ट्रिग्नो मीन्स क्या होता है? ट्रायंगल्स। एंड मेट्री मीन्स क्या होता है? मेजर। मेट्री मीन्स क्या होता है? मेजर। मीन्स हम लोग ट्रायंगल्स में थ्री साइड्स के मेजरमेंट्स के बारे में study करेंगे। क्लियर? देखो, तो यहाँ पे हम लोग trigonometry में किस ट्रायंगल के बारे में पढ़ेंगे? राइट एंगल ट्रायंगल्स के बारे में। देखो, हम right angle triangle, right angle triangle क्या होता है? जिसमें एक एंगल क्या हो हमारा 90 डिग्री हो। राइट एंगल ट्रायंगल्स में क्या होता है? एक एंगल हमारा कितना होगा? 90 डिग्री।
सपोज हमारे यहाँ पे एक ट्रायंगल है ए बी सी, जिसमें एंगल बी हमारा क्या है? राइट एंगल। एंगल बी हमारा क्या है? Right angle, means angle B हमारा क्या है? 90 डिग्री। तो trigonometry में हम किस ट्रायंगल्स के बारे में पढ़ेंगे? राइट एंगल ट्रायंगल, जिसमें एक एंगल, एक एंगल कितने का होना चाहिए? 90 डिग्री का होना चाहिए। और बाकी रिमेनिंग जो दो एंगल्स होंगे, ये कौन से एंगल होंगे? एक्यूट एंगल। ये कौन सा एंगल होगा? एक्यूट, मींस लेस देन 90। और ये भी कौन सा एंगल होगा? एक्यूट एंगल, मींस ये भी क्या होगा? लेस देन 90। दोनों एंगल्स हमारे क्या होंगे? लेस देन 90 होंगे। क्लियर? तो यहाँ पे हम सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे जो हमारे ट्रायंगल्स में थ्री साइड्स हैं। जो राइट एंगल ट्रायंगल्स में हम यहाँ पे थ्री साइड्स देख रहे हैं, तो यहाँ पे हम जानते हैं कि जो राइट एंगल्स, जो हमारा राइट एंगल्स है 90 डिग्री जो हमारा है, उसके जस्ट सामने वाली साइड्स को हम लोग क्या बोलते हैं? हाइपोटेनस। तो ये साइड्स हमारे क्या हो जाएगी? हाइपोटेनस, हाइपोटेनस। क्लियर? मतलब हमने क्लास नाइन्थ में एक प्रॉपर्टी पढ़ी है कि ग्रेटेस्ट जो ट्रायंगल हमारा है, इसमें सबसे लार्जर एंगल जो है उसके अपोजिट वाली साइड्स क्या होती है? सबसे लार्जेस्ट होती है। मींस अगर ये एंगल, जैसे यहाँ पे एंगल ए है, एंगल बी है, एंगल सी है, एंगल बी हमारा राइट एंगल है, मतलब इन तीनों में angle A, angle B, angle C में सबसे लार्जेस्ट एंगल कौन सा है? एंगल बी। तो इसके जस्ट सामने वाली साइड भी क्या होगी? सबसे लार्जेस्ट होगी, मतलब सबसे बड़ी होगी। तो जो राइट एंगल के जस्ट सामने वाली साइड होता है उसी को हम क्या बोलते हैं? हाइपोटेनस। क्लियर? अब हाइपोटेनस हमारा हो गया। अब हमारा बच्चा एक बेस होता है और एक क्या होता है हमारा? परपेंडिकुलर। ट्रायंगल्स में हमें थ्री थ्री होते हैं साइड्स राइट एंगल ट्रायंगल्स में, एक हाइपोटेनस होता है हमारा, एक बेस होता है, एक हमारा क्या होता है? परपेंडिकुलर। अब हमारा ये, हमें ये देखना है कि कौन सा हमारा बेस होगा, कौन सा हमारा परपेंडिकुलर होगा। जनरली हम लोग ये बोलते हैं कि ये हमारा क्या है, नीचे वाली साइड बेस, और ये वाली साइड हमारे क्या है? परपेंडिकुलर। बट यहाँ पे, बट यहाँ पे हमें ये गलती नहीं करना है। हमें यहाँ पे जो भी हमारा बेस और परपेंडिकुलर होगा वो डिसाइड जो करेगा वो कौन करेगा? एक्यूट एंगल। वो कैसे? जैसे सपोज करो अगर हम लोग, अगर हम लोग एंगल सी के रिस्पेक्ट में बात करें, अगर हम लोग एंगल सी के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो जिस एंगल के रिस्पेक्ट में हम बात करेंगे जस्ट उसके सामने वाली साइड को हम लोग क्या बोलते हैं? परपेंडिकुलर। अगर हम एंगल सी की बात करेंगे तो जस्ट उसके सामने वाली जो साइड है ये क्या हो जाएगी? परपेंडिकुलर। और ये हमारा क्या हो जाएगा? देन बेस। ये वाला क्या हो जाएगा? परपेंडिकुलर। और ये वाला क्या हो जाएगा? बेस। लेकिन सपोज अगर कोई एक राइट एंगल ट्रायंगल गिवन है, क्लियर, अगर कोई एक राइट एंगल ट्रायंगल सपोज यहाँ पे पी क्यू आर, और अगर ये 90 डिग्री है तो जस्ट इसके सामने वाली साइड क्या हो जाएगी हमारी हाइपोटेनस। बट अब अगर हमें ये बताना है कि इस ट्रायंगल में बेस और परपेंडिकुलर कौन सा है, तो अगर सपोज हम लोग, अगर हम लोग एंगल पी के रिस्पेक्ट में बात करेंगे, अगर हम लोग पी के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो पी के जस्ट सामने वाली साइड कौन सी है, क्यू आर, और ये हमारा क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर, और बेस क्या हो जाएगा हमारा पी क्यू। मींस जो हमारा परपेंडिकुलर है और बेस है ये फिक्स नहीं है, ये क्या होगा, ये चेंज होगा। किसके रिस्पेक्ट में चेंज होगा, एंगल्स के रिस्पेक्ट में चेंज होगा। अगर हम trigonometry चैप्टर्स में अगर ट्रायंगल्स के बारे में पढ़ेंगे तो यहाँ पे हमें ये देखना है कि हम किस एंगल के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। अगर हम जिस एंगल के रिस्पेक्ट में बात करेंगे जस्ट उसके अपोजिट वाली साइड ही क्या होगी हमारी परपेंडिकुलर, और जो दूसरा साइड है वो क्या हो जाएगा बेस। जैसे सपोज एग्जांपल हमने यहाँ पे एंगल सी के रिस्पेक्ट में बात कर रहे थे, अगर हम यहाँ पे एंगल सी के रिस्पेक्ट में बात करें तो सी की जस्ट अपोजिट वाली साइड क्या हो जाएगी परपेंडिकुलर, और बीसी क्या हो जाएगा हमारा बेस। बट अगर हम इस ट्रायंगल में, अगर हम इस ट्रायंगल में हम पी के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं तो पी के जस्ट अपोजिट वाली साइड क्या है क्यू आर, ये हमारा क्या हो जाएगा perpendicular, and then P Q is base. मतलब परपेंडिकुलर और बेस हमारा चेंज होगा बट हाइपोटेनस चेंज नहीं होगा, क्योंकि राइट एंगल के जस्ट सामने वाली साइड हमारी क्या होती है हाइपोटेनस। तो इस चैप्टर में हमें परपेंडिकुलर, बेस और हाइपोटेनस इसके बारे में अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि इस चैप्टर में trigonometry में हम किसके बारे में पढ़ेंगे, ट्रायंगल्स के बारे, बारे में पढ़ेंगे, और वो भी कौन से ट्रायंगल्स के बारे में, राइट एंगल ट्रायंगल्स के बारे में। तो यहाँ पे हम लोग परपेंडिकुलर, बेस और हाइपोटेनस के बीच में क्या फाइंड करेंगे, रिलेशंस फाइंड आउट करेंगे, और इसी रिलेशंस को फाइंड आउट करने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। देखो तो अब हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट जो पढ़ेंगे वो हमारा क्या है, trigonometry रेशियो। Trigonometry रेशियो हमें इस चैप्टर में सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में पढ़ना है, लेकिन सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि आखिर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज इसका यूज क्या है, आखिर ये इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या है। तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का हम यूज करके, हम लोग यूज करके क्या फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखो टू फाइंड, अगर टू फाइंड रिमेनिंग साइड्स, देखो अगर suppose to find remaining sides and angles of a triangles when sum of its sides and angles are given. अगर मान लो हमने एक ट्रायंगल ले लिया यहाँ पे, क्लियर, अगर हमने यहाँ पे कोई एक ट्रायंगल सिंपल ले लिया एबीसी, कोई एक ट्रायंगल हमने ले लिया, अगर इसमें हमें इस, इस ट्रायंगल की वैल्यू दी हुई है थर्टीन, कोई एंगल की वैल्यू दी हुई है थीटा, और इस साइड की वैल्यू दे दी हुई है ट्वेल्व, अगर हमें ये फाइंड करना हो या रिमेनिंग किसी कोई एंगल्स फाइंड आउट करना हो तो हम किसका यूज करेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का यूज करके हम लोग रिमेनिंग साइड्स या रिमेनिंग एंगल्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। मतलब किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल्स में, किसी राइट एंगल ट्रायंगल्स में अगर सपोज कुछ साइड्स और कुछ एंगल्स गिवन है और रिमेनिंग साइड्स एंड एंगल्स हमको फाइंड आउट करने हैं, तो हम उसको में क्या यूज करेंगे, trigonometric ratio. Trigonometric ratios use करके हम लोग ट्रायंगल्स के साइड और एंगल्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। अब कैसे, वो हम यहाँ पे देखेंगे। हमें यहाँ पे इस चैप्टर में सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में पढ़ना है। तो यहाँ पे सबसे पहला जैसे कि अभी हम बात कर रहे थे यहाँ पे कि हमारा सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो, तो उसमें फर्स्ट नंबर पे क्या आता है हमारा sine, sine A. Second number पे हमारा क्या आता है उसमें कॉस ए, थर्ड नंबर पे tan A. So first number पे sine ए हो गया, सेकेंड नंबर पे हमारा कॉस ए हो गया, एंड थर्ड नंबर पे हमारा क्या हो जाएगा tan A. Fourth, fourth number पे हम बात करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा कोसेक, कोसेक ए। फिफ्थ नंबर पे हम देखेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा सेक ए, एंड सिक्स नंबर पे हमारा यहाँ पे आ जाएगा कॉट ए। हम यहाँ पे इस चैप्टर में जो है सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज के बारे में देखेंगे। देखो अग, अगर आप सपोज हमें यहाँ पे कोई ट्रायंगल गिवन हो, क्लियर, हमें यहाँ पे कोई ट्रायंगल्स गिवन है, सपोज ये ए बी और ये सी, मींस राइट एंगल किस पे है, बी पे। राइट एंगल किस पे है, बी पे राइट एंगल है। अब हम किसके रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, एंगल ए के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। और हम जानते हैं कि राइट एंगल के जस्ट सामने वाली साइड्स को हम लोग क्या बोलते हैं, हाइपोटेनस। ये किससे डिनोट करेंगे हम, इसको एच से डिनोट करेंगे। तो अगर हम ए के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं तो ए के जस्ट अपोजिट साइड कौन सी है हमारी, बीसी। तो बीसी हमारी क्या हो जाएगी, perpendicular, and then A B क्या हो जाएगा हमारा, बेस। तो देखो अगर हम लोग जब भी, अगर हम लोग जब भी परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, अगर हम लोग साइड में परपेंड ट्रायंगल के साइड में अगर परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस का रेशियो लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, sine. कौन सा रेशियो आएगा, ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो, sine आएगा। लेकिन अगर सपोज हम लोग बेस अपॉन हाइपोटेनस, अगर हम लोग बेस अपॉन हाइपोटेनस का रेशियो लेते हैं तो वो कौन सा आएगा, कॉस। तो कौन सा आएगा, कॉस। अगर हम लोग परपेंडिकुलर बाई बेस अगर हम इसका रेशियो लेते हैं तो हमारा क्या मिलेगा हमें, टेन। अभी हम इसको एक्सप्लेन करेंगे ये कैसे आ रहे हैं। देखो फिर उसके बाद कोसेक, अगर हम कोसेक को देखेंगे तो यहाँ पे हमारा क्या है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। अगर जस्ट हम इसका अपोजिट कर दे हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर तो क्या आ जाएगा हमारा कोसेक। कॉस हमारा क्या था, बेस अपॉन हाइपोटेनस। अगर हम जस्ट इसका अपोजिट कर दे हाइपोटेनस अपॉन बेस तो क्या आ जाएगा हमारा सेक। टेन हमारा क्या था, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अगर हम जिसका अपोजिट करेंगे तो क्या आ जाएगा, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, ये हमारा क्या हो जाएगा, कॉट। मतलब यहाँ पे हम सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में बात करेंगे और वो हमारा क्या है, sine, cos, tan, cosec, sec and cot. ये हमारे कितने हैं, ये हमारे सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है। क्लियर।
देखो अब अगर हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पे कि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, जैसे हमें यहाँ पे अगर जब भी ट्रायंगल्स में, ट्रायंगल्स के साइड्स में अगर हमको परपेंडिकुलर और बाई हाइपोटेनस, अगर इसका रेशियो हमें फाइंड आउट करना हो तो हम किससे निकालेंगे? sine है। sine यहाँ पे क्या हमारा एक ट्रिग्नोमेट्रिक है और ए हमारा क्या है यहाँ पे एंगल, मतलब हम किस एंगल के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, ए के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, पहला ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो है। सेकंड हमारा कॉस, कॉस हमारा क्या है, कॉस को फाइंड आउट करने के लिए मींस जब भी हम लोग बेस और हाइपोटेनस ट्रायंगल्स में बेस और हाइपोटेनस का रेशियो लेंगे तो वो हमारा क्या आ जाएगा, कौन सा ट्रिग्नोमेट्रिक आएगा, कॉस आएगा। अगर उसी तरह हम लोग परपेंडिकुलर अपॉन बेस इसका रेशियो लेते हैं तो क्या हमको मिलेगा, टेन। और अब जस्ट इसका अपोजिट कर दो, मतलब sine का अपोजिट अगर हम लोग कर देंगे यहाँ पे, आप देखो sine ए क्या था, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, कोसेक। कॉस हमारा क्या था, बेस अपॉन हाइपोटेनस, अगर इसका जस्ट अपोजिट कर दे हाइपोटेनस अपॉन बेस तो क्या हो जाएगा, सेक। टेन क्या था हमारा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, इसका जस्ट अपोजिट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, बेस अपॉन परपेंडिकुलर कॉट। देखो अब जैसे यहाँ पे ये हमारा, हम लोग उसको शॉर्ट, ये हमारा sine S I N, लेकिन इसका फुल फॉर्म लिखें तो हम लोग क्या लिखते हैं इसको, sine. ये हमारा जो होता है S I N E sine. ये हमारा क्या होता है, कोसेंट, कोसेंट। ये हमारा क्या होता है, tangent. ये हमारा क्या होता है, कोसेंट। देखो अब हम यहाँ पे अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, sorry sorry sorry, this is the cosine, cosine, ये हमारा क्या है, कोसेंट। ये हमारा क्या है, सेकेंट, और ये हमारा क्या है, कोटेंजेंट। क्लियर। देखो अब sine, cosine, tangent, cosine, secant and cotangent, यहाँ पे हमारे सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज हैं यहाँ हमारे। क्लियर। अब हम लोग यहाँ पे इस ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज का यूज करके क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, ट्रायंगल्स के साइड का रेशियो निकाल सकते हैं और हम इसका एंगल भी फाइंड आउट कर सकते हैं। मतलब एंगल ए की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, एंगल सी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, और अगर suppose perpendicular base, perpendicular hypotenuse, इन सबको भी हम लोग इसका रेशियोज निकाल के फाइंड आउट कर सकते हैं। लेकिन देखो मतलब कुछ साइड्स गिवन हो और कुछ अननोन साइड हो तो उसके लिए हम यूज करते हैं, लेकिन इससे पहले हम लोग एक और चीज यूज करेंगे। जैसे सपोज करो अगर हमें किसी राइट एंगल ट्रायंगल्स में दो साइड गिवन हो, राइट एंगल ट्रायंगल्स में अगर कोई दो साइड्स गिवन हो और थर्ड साइड निकालना हो तो हम लोग उसके लिए क्या यूज करते हैं, पाइथागोरस थ्योरम। मतलब ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज में ये तो हम यूज करेंगे ही करेंगे कुछ अननोन साइड्स और एंगल्स को फाइंड आउट करने के लिए, लेकिन हम इसमें अगर सपोज राइट एंगल ट्रायंगल्स का दो साइड गिवन है और थर्ड साइड हमको फाइंड आउट करना है तो उसके लिए हम क्या यूज करेंगे, यहाँ पे पाइथागोरस भी यूज करेंगे। मतलब ये हमें सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज इस चैप्टर में पढ़नी है। कौन कौन सा, sine, cos, tan, cosec, sec and cot. ये सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो इस चैप्टर में हमको पढ़ना है। देखो अब लेकिन यहाँ पे जो ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज है जिसमें हम लोग ने perpendicular base and hypotenuse, perpendicular base and hypotenuse, अगर इसमें हम लोग पाइथागोरस, तो सबसे पहले हम इसमें क्या यूज करेंगे, पाइथागोरस, पाइथागोरस थ्योरम। देखो मतलब हम पाइथागोरस थ्योरम का यूज करके, सपोज अगर हमें यहाँ पे कोई ट्रायंगल्स है, क्लियर, अगर हमें यहाँ पे कोई ट्रायंगल्स गिवन है ए बी सी और एक की वैल्यू 25 गिवन है और एक की वैल्यू हमको 24 गिवन है, हमें फाइंड क्या करना है, ए बी फाइंड करना है और राइट एंगल क्या है, किस पे है, बी पे। तो हम क्या यूज कर सकते हैं यहाँ पे, सिमिलरली पाइथागोरस थ्योरम। हम यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम से हमारा क्या होता है, हाइपोटेनस का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। हाइपोटेनस हमारा कितना है, 25, 25 का स्क्वायर। परपेंडिकुलर हमारा कितना है, तो देखो परपेंडिकुलर और बेस, अगर सपोज हम लोग ए के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, 24। अगर सी के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा हमारा, ए बी। तो अगर सपोज हम ए के रिस्पेक्ट में बात करें तो परपेंडिकुलर हम क्या ले लेते हैं यहाँ पे, सपोज 24 का स्क्वायर, और बेस हम क्या ले लेते हैं, ए बी का स्क्वायर। 25 का स्क्वायर 625, 24 का स्क्वायर 576 प्लस ए बी का स्क्वायर। ट्रांसपोज करेंगे, 625 minus 576 is equal to A B का square. 625 minus 576 49 is equal to A B का square. Under root 49 is equal to A B, then 7 is equal to A B. Means हम दो साइड से अगर हमको गिवन हो, थर्ड साइड हमको अगर फाइंड आउट करना हो तो हम किसका यूज कर सकते हैं, पाइथागोरस थ्योरम का यूज कर सकते हैं। तो इस चैप्टर में हमको पाइथागोरस, पहले अगर किसी भी ट्रायंगल्स में दो साइड गिवन हो तो सबसे पहले हम क्या यूज कर लेंगे, पाइथागोरस थ्योरम यूज करके उसका थर्ड साइड फाइंड आउट कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें रेशियोज, अगर ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज पूछेगा, sine पूछे, कॉट पूछे, टेन पूछे, तो हम लोग perpendicular by perpendicular by hypotenuse, perpendicular by base, जो भी हमसे पूछेगा वो हम लोग आंसर्स करेंगे। मतलब सपोज अगर यहाँ पे हम हमसे यहाँ पे दो साइड्स गिवन थे तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, थर्ड साइड फाइंड आउट करेंगे। इसके बाद अगर हमसे कोई sine ए पूछे, sine की वैल्यू, कॉस की वैल्यू, टेन की वैल्यू, तो हम perpendicular by hypotenuse, base by hypotenuse, परपेंडिकुलर बाई बेस, इसका इस ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज का यूज करके हम लोग इसकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। मतलब यहाँ पे इस चैप्टर में हमें अभी इंट्रोडक्शन पार्ट में हम क्या पढ़ रहे हैं, परपेंडिकुलर बेस एंड हाइपोटेनस, इसका रिलेशन, इसका रेशियोज। तो यहाँ पे सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज हमने पढ़ा है। अब इसी पे हम और आगे बात करेंगे। अब यहाँ पे जो हमने सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो पढ़ा है, देखो उसको लर्न करने का, अब हम लर्न करने के लिए क्या करेंगे, तो सबसे पहले हमें ये लिख लेना है P B P H H B, clear. देखो हमने जो सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो पढ़ा है, जिसमें सबसे पहला हमने क्या पढ़ा था, sine, sine ए। दूसरा हमने क्या पढ़ा था इसमें, कॉस ए। तीसरा हमने क्या पढ़ा था इसमें, टेन ए। चौथा हमारा क्या था हमारा इसमें, कोसेक ए। पांचवा हमने क्या पढ़ा इसमें, sec A, and last cot A. तो यहाँ पे अगर हम देखें कि यहाँ पे हम इस ऑर्डर में सबसे पहले इसको लिख लेंगे। अगर हम पहला वाला देखते हैं, अगर हम पहला ये देखते हैं, ये हमारा क्या है, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, तो ये किसका हो जाएगा, sine A. Sine A मतलब sine यहाँ पे क्या है, trigonometry है, और ए हमारा क्या है, एंगल है। Sine ऑफ एंगल ए निकालने के लिए हम क्या करेंगे, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, इन दोनों साइड का क्या फाइंड आउट करेंगे, रेशियो। नेक्स्ट अगर हमको फाइंड आउट करना है कॉस, तो फिर हम सेकंड वाले पे आ जाएंगे। सेकंड वाला हमारा क्या है, बेस बाई हाइपोटेनस। अगर सेकंड नंबर पे आएंगे बेस बाई हाइपोटेनस, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, कॉस। और थर्ड हमारा क्या है, टेन। तो टेन फाइंड आउट करने के लिए हम क्या ले लेंगे, perpendicular by base. Third find out करने के लिए हम क्या लेंगे, परपेंडिकुलर बाई बेस। मींस इस सीक्वेंस हम लिख लेंगे तो हमें बहुत जल्दी ये लर्न हो जाएगा। Means P B P H S B, perpendicular by hypotenuse first sine हो गया, बेस बाई हाइपोटेनस कॉस हो गया, परपेंडिकुलर बाई बेस ये हमारा क्या हो जाएगा, टेन। अब जस्ट इसका अपोजिट कर दो, मींस sine का अपोजिट करेंगे तो क्या आ जाएगा, cosec, P by H then H by P. अब यहां से देखो, अब हम उल्टा चलेंगे, एच बाई पी। नेक्स्ट क्या है, सेक। सेक किसका अपोजिट होता है, कॉस। कॉस क्या था, बेस बाई हाइपोटेनस। अब इसका अपोजिट हाइपोटेनस बाई बेस।
टेन हमारा क्या था? परपेंडिकुलर बाई बेस, इसका opposite base by perpendicular. Clear? मतलब यहाँ से हमें अगर ये तीन, अगर हम ऊपर के तीन sine कॉस टेन अगर हमें ये लर्न है तो जस्ट हम क्या जानते हैं कि जो हमारा कोसेक होगा वो किसका अपोजिट होगा? sine का। सेक किसका अपोजिट होगा? कॉस का। और कॉट किसका अपोजिट होगा? टेन का। अब ये कैसे लर्न होगा? तो इसके लिए हम लोग शॉर्ट फॉर्म में बहुत सारे ट्रिक है। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, या पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, चाहे जो भी, बस हमें एक सीक्वेंस इसको लिखना है। हमने बस यहाँ पे ये याद करना है कि P B B H H B, ये सीक्वेंस, चाहे आप पाकि-, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा से लर्न कर लो, चाहे इसको हम पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल से लर्न कर लें, किसी भी तरह से लर्न कर लें, बस ये हमारे लिए एक शॉर्ट ट्रिक है। तो हमें ये सीक्वेंस लर्न होना चाहिए, क्योंकि अगर ये सीक्वेंस लर्न होगा तभी हम जल्दी जल्दी बताएँगे। परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस क्या होता है हमारा? sine. बेस अपॉन हाइपोटेनस हमारा क्या होता है, क्या होता है? कॉस। परपेंडिकुलर बाई बेस क्या होता है हमारा? टेन। हाइपोटेनस बाई बेस क्या होता है हमारा? Cosec. Hypotenuse by sorry hypotenuse by perpendicular हमारा क्या होता है? कोसेक। हाइपोटेनस बाई बेस क्या होता है हमारा? Sec. And base by perpendicular हमारा क्या होता है? कॉट। क्लियर? तो यहाँ से एक चीज और, हमें एक चीज और देखने को मिल रहा है कि अगर हम इन सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज के बारे में अगर हम बात करते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि हमारा जो sine है, जो हमारा ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज में जो हमारा sine है, sine A is equal to one by cosec A, मतलब sine ए किसका रेसिप्रोकल है? कोसेक ए का। Second cos, cos A is equal to one by sec A, cos किसका रेसिप्रोकल है? सेक ए का। Third tan A is equal to one by cot A, tan किसका रेसिप्रोकल है? कॉट ए का। क्लियर? तो यहाँ से हम ये चीज भी देखने के लिए हमें मिल रहे हैं, मतलब sine A इक्वल टू क्या होता है? वन बाई कोसेक ए, कॉस क्या होता है? वन बाई सेक, टेन क्या होता है? One by cot A. Clear? अब देखो यहाँ से एक चीज और हम यहाँ पे पढ़ लेंगे। अगर सपोज, अगर हम सपोज हम ये कहते हैं यहाँ पे कि अगर हमें ऐसे लिखा मिलता है sine ए इसका होल स्क्वायर, अगर sine ए का होल स्क्वायर लिखा है तो हम इसको और क्या लिख सकते हैं? sine स्क्वायर ए। अगर सपोज हमें ऐसा लिखा मिल जाए कॉस, कॉस ए इसका होल स्क्वायर, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? कॉस स्क्वायर ए। मतलब एंगल का स्क्वायर नहीं होता है। हमने sine ए का होल स्क्वायर लिख दिया, मतलब किसका स्क्वायर है? बस sine का स्क्वायर है, trigonometry का स्क्वायर है, लेकिन यहाँ पे एंगल का स्क्वायर नहीं होता। ये नहीं कि हम लोग sine square A into A लिखे, ऐसा नहीं होता है। मीन्स एंगल का स्क्वायर नहीं होता है। कॉस, अगर यहाँ पे क्यूब हो सपोज sine ए इसका क्यूब, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, sine cube A. Clear? Means यहाँ पे हम देखेंगे तो एंगल का स्क्वायर नहीं होता है, बस sine ए, sine ए का स्क्वायर है मतलब sine स्क्वायर है, कॉस ए का होल स्क्वायर है मतलब कॉस स्क्वायर ए है, sine ए का क्यूब है तो sine क्यूब ए है। अगर सपोज यहाँ पे लिख दिया जाए कॉस ए इसका क्यूब, मतलब ये किसके इक्वल हो जाएगा, कॉस क्यूब ए। क्लियर? तो ये कुछ चीजें हैं जो कि हम इस चैप्टर में यूज करेंगे। क्लियर? अब हम लोग यहाँ से चैप्टर्स, तो यहाँ पे जो trigonometry चैप्टर्स हैं, trigonometry में क्या है, इस trigonometry चैप्टर्स में हमें किसके बारे में पढ़ना है, ट्रायंगल्स के साइड्स और एंगल्स के बारे में पढ़ना है, और कैसे, एक्यूट एंगल ट्रायंगल्स के बारे में, क्योंकि यहाँ पे राइट एंगल, जो भी trigonometry में हम जो भी ट्रायंगल्स पढ़ेंगे वो सब क्या होंगे, राइट एंगल ट्रायंगल्स होगा, और उसमें हमें राइट एंगल्स तो पता होगा, लेकिन एक्यूट, एक्यूट एंगल्स को फाइंड आउट करना या जो ट्रायंगल्स है उसके साइड्स का रेशियोज फाइंड आउट करना, इस चैप्टर में हम लोग यही study करेंगे। अब यहाँ पे इसके बाद हम लोग अपने एक्सरसाइज पे आएंगे और जो हम लोग अपना फर्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। तो एक्सरसाइज 8.1 इसका फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सबसे पहले डिस्कस करेंगे। देखो एक्सरसाइज 8.1 का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, इन ट्रायंगल एबीसी, सपोज कर लो हमने यहाँ पे एक ट्रायंगल ले लिया A B C, in triangle ABC right angle at B, angle B में हमारा क्या है, राइट एंगल है, और A B is equal to क्या हमारा 24 centimetre, A B is equal to कितना गिवन है 24 centimetre, B C is equal to कितना गिवन है 7 सेंटीमीटर। हमें क्या फाइंड आउट करना है यहाँ पे, दिस इज 7 गिवन, ये 7 गिवन है। हमें यहाँ पे क्या करना है, ए सी, हमें क्या फाइंड आउट करना है, ए सी। देखो अब यहाँ पे हमें दो साइड्स गिवन है पहले से, ए बी गिवन है और हमने क्या मान लिया बी सी। अब सपोज हम लोग ऐसा मान लेते हैं, अगर हमने इसको ए बी सी अगर ऐसे मानना तो राइट एंगल किस पे हो जाएगा, अब बी पे हो जाएगा। अब ए बी कितना हो जाएगा 24 सेंटीमीटर और ये कितना हो जाएगा 7। अब सही लग रहा है, पहले क्या लग रहा था ये 24 ये 7 सही नहीं लग रहा था। अब ये यार ये साइड बड़ी है, इसको हमने क्या ले लिया 24, इसको क्या ले लिया 7 सेंटीमीटर। देखो अब हमें यहाँ पे सबसे पहले थर्ड साइड, थर्ड साइड हमको फाइंड आउट करना है, मतलब हमें क्या फाइंड आउट करना है, हाइपोटेनस फाइंड आउट करना है। और हाइपोटेनस फाइंड आउट करने के लिए हम लोग क्या यूज कर सकते हैं यहाँ पे, पाइथागोरस थ्योरम। तो सबसे पहले हम इस, इसमें पाइथागोरस थ्योरम यूज करेंगे। बाय पाइथागोरस थ्योरम देखो हम यहाँ पे सबसे पहला जो भी हमें क्वेश्चंस में गिवन है, सबसे पहला काम हमें क्या करना है, हमें ट्रायंगल्स के तीनों साइड पता होना चाहिए। यहाँ पे हमें दो साइड गिवन था, इसलिए हम थर्ड साइड सबसे पहले फाइंड आउट कर रहे हैं। तो यहाँ पे थर्ड साइड फाइंड आउट करने के लिए हम क्या यूज करेंगे हमेशा, पाइथागोरस। तो बाय पाइथागोरस थ्योरम हम लोग कह सकते हैं एसी का square is equal to A B का स्क्वायर एंड प्लस बीसी का स्क्वायर। देखो हमारा एसी कितना है ये हमको फाइंड आउट करना है, ए बी कितना है 24 का स्क्वायर, बीसी हमारा कितना है 7 का स्क्वायर, 24 का स्क्वायर 576, 7 का स्क्वायर 49, 576 प्लस 49 हम इसको ऐड करेंगे कितना आएगा 625। मीन्स एसी की, एसी का स्क्वायर किसके इक्वल आ गया 625। अब हम एसी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे अंडर रूट 625, तो एसी इज इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा 25, मतलब एसी हमारा कितना आ जाएगा 25 सेंटीमीटर। थर्ड साइड हमको फाइंड आउट हमने कर लिया, ये हमारा क्या है 25 सेंटीमीटर। देखो अब हम क्वेश्चंस पे आएंगे कि अब हमें फाइंड आउट क्या करना था। फर्स्ट में हमें क्या फाइंड करना है, sine ए की वैल्यू फाइंड आउट करना है, और किसकी वैल्यू फाइंड आउट करना है, कॉस ए की। हम sine ए और कॉस ए की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले इस ट्रायंगल में आप देखो हमें कौन से एंगल की बात करनी है, एंगल ए दिया हुआ है, एंगल ए, ठीक है। अगर हम एंगल ए ले लेते हैं, मान लो अगर हम एंगल ए ले लेते हैं, जैसे कि आप अगर NCERT में आप देखोगे तो यहाँ पे sine ए और कॉस ए, ठीक है, और एक सेकेंड, यहाँ पे यह गिवन था sine सी और कॉस सी। तो अगर यहाँ पे हम sine ए और कॉस ए की बात करते हैं तो sine ए, sine ए, तो sine अभी हमने जस्ट पढ़ा था सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज में हमने पढ़ा था कि sine की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या यूज करेंगे, पीबीपी, मींस पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल या पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। तो पहला हमारा क्या है, sine A, sine A equal to क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। पहला रेशियो हम ले लेंगे perpendicular upon hypotenuse sine A, और दूसरा हमें क्या फाइंड करना है, कॉस ए, और कॉस के लिए हम क्या लेंगे, बेस अपॉन हाइपोटेनस। इसके लिए हम क्या लेंगे, बेस अपॉन हाइपोटेनस। अब आप यहां देखो, अब हमें किस एंगल की बात करनी है, एंगल ए। एंगल ए कौन सा हमारा ये, अगर एंगल ये ए हमारा है तो परपेंडिकुलर हमारा क्या होता है, जो भी जिस एंगल के रिस्पेक्ट में हम बात कर रहे हैं जस्ट उसके सामने वाली साइड को हम लोग क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर। तो परपेंडिकुलर हमारा यहाँ कितना हो जाएगा 7, और हाइपोटेनस हमारा कितना हो जाएगा 25। अब हम क्या बात करेंगे, कॉस ए, और कॉस हमारा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनस। तो जो भी अगर एंगल ए के रिस्पेक्ट में हम बात कर रहे हैं तो इसके सामने वाली साइड अगर ये परपेंडिकुलर है तो ये साइड को क्या हो जाएगी हमारी बेस, मतलब बेस हमारा कितना है 24 और परपेंडिकुलर हमारा कितना है 7 और हाइपोटेनस हमारा कितना है 25। तो बेस हमारा कितना है 24, तो 24 बाई क्या आ जाएगा? 25। क्लियर यहाँ तक? मतलब हमें जिस एंगल के रिस्पेक्ट में बात करना है हम उस एंगल के रिस्पेक्ट में परपेंडिकुलर और बेस की वैल्यू लेते हैं। जिस एंगल के रिस्पेक्ट में हम बात करेंगे जस्ट उसके सामने वाली साइड क्या हो जाएगी? परपेंडिकुलर, और दूसरी वाली साइड क्या हो जाएगी? बेस। अब देखो, अब हमें सेकंड, अब हमें सेकंड ट्रायंगल, अ, सेकंड sine C के बारे में बात करेंगे। जैसे अब हम यही यहाँ ले लेते हैं value A B C. Clear? हमें क्या दिया था? ए बी एंड सी, ये राइट एंगल, ये हमारा क्या था? 25, ये हमारा क्या था? 7, और ये हमारा क्या है? 24। अब देखो हम लोग यहाँ पे sine सी के में सेकंड पार्ट में हम किसके रिस्पेक्ट में बात करेंगे? सी के रिस्पेक्ट में। अगर हम सी एंगल की बात करेंगे तो जो सी एंगल है जस्ट इसके वाले सामने वाली साइड क्या हो जाएगी हमारी? परपेंडिकुलर। अब परपेंडिकुलर हमारा क्या हो जाएगा? चेंज। इसमें परपेंडिकुलर क्या था? ए के रिस्पेक्ट में परपेंडिकुलर क्या था? 7 सेंटीमीटर। बट हम सी के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो परपेंडिकुलर हमारा कितना हो जाएगा? 24। ये 24 हमारा क्या हो जाएगा? परपेंडिकुलर। तो 7 क्या हो जाएगा? बेस, और 25 हमारा क्या हो जाएगा? हाइपोटेनस। अब हम लोग इस यहाँ पे हम देखेंगे सेकंड पार्ट में, ये तो हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया, सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में हमें सबसे पहले फाइंड करना है sine सी, sine सी की वैल्यू। तो sine होता क्या है? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। परपेंडिकुलर की वैल्यू 24 और हाइपोटेनस कितना है? 25। क्लियर? नेक्स्ट देखो 24 बाई 25। नेक्स्ट हमें जो फाइंड आउट करना है वो हमें फाइंड आउट करना है cos C, cos C, cos C की वैल्यू। तो cos C is equal to cos क्या होता है? बेस बाई हाइपोटेनस। तो इसमें बेस कितना है? 7 और हाइपोटेनस कितना है? 25, 7 बाई 25। तो इस तरह से हम लोग फाइंड आउट करेंगे। जो भी एंगल्स जिस एंगल्स के रिस्पेक्ट में पूछेगा उसके सामने वाली साइड हमारी क्या हो जाएगी? परपेंडिकुलर, और दूसरी वाली बेस, और 90 डिग्री के जिस सामने वाली साइड हमारी क्या हो जाएगी? हाइपोटेनस। मतलब सबसे पहले अगर ट्रायंगल्स गिवन है उसमें दो साइड गिवन है तो हम थर्ड साइड को सबसे पहले फाइंड आउट करेंगे, उसके बाद हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज को यूज करेंगे। क्लियर? अब देख लो यहाँ पे। अब हम लोग इसके बाद, अ, क्वेश्चन नंबर 2, NCERT एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर 2 डिस्कस करेंगे। देखो क्वेश्चन नंबर 2 क्या है हमारा? इन गिवन फिगर, यहाँ पे एक फिगर गिवन है, find tan P minus cot R। हमें tan P minus cot R की वैल्यू फाइंड आउट करनी है इस फिगर में। तो सबसे पहले देखो हमने क्या बोला था कि अगर कोई भी ट्रायंगल गिवन हो, अगर उसमें दो साइड गिवन है तो सबसे पहले हम लोग थर्ड साइड को फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे हम थर्ड साइड हमारा क्या है? क्यू आर, हम इसको फाइंड आउट करेंगे क्यू आर। तो यहाँ पे हम लोग क्यू आर को फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे? पाइथागोरस थ्योरम। तो बाई पाइथागोरस थ्योरम, देखो बाई पाइथागोरस थ्योरम अगर हम पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पे लगाएंगे तो हमारा 90 डिग्री हमारा किस पे है, एंगल क्यू। एंगल क्यू हमारा क्या है, 90 डिग्री। एंगल क्यू के जस्ट सामने वाली साइड हमारी क्या हो जाएगी, हाइपोटेनस। मतलब हाइपोटेनस हमारा क्या है, 13 सेंटीमीटर। अब हम पहले रिमेनिंग टू साइड फाइंड कर लेंगे। अ, एक साइड गिवन, एक साइड फाइंड आउट करना है हमें। यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम, तो पी आर, पी आर का square is equal to P Q का स्क्वायर एंड प्लस क्यू आर का स्क्वायर। पी आर की वैल्यू कितनी गिवन है यहाँ पे, 13, 13 का स्क्वायर। पी क्यू कितना गिवन है, 12, 12 का स्क्वायर। क्यू आर कितना गिवन है, ये हमको फाइंड आउट करना है। देखो तो यहाँ पे जो दो साइड गिवन है और थर्ड जो रिमेनिंग साइड उसको हम लोग फाइंड आउट करेंगे। 13 का स्क्वायर 169, 12 का स्क्वायर 144 और ये हमारा हो जाएगा प्लस क्यू आर का स्क्वायर। अब हम लोग उसको ट्रांसपोज कर देंगे। 169 minus 144 is equal to Q R का स्क्वायर। 169 माइनस 144 25 is equal to Q R का स्क्वायर, ब्रैकेट लगा देते हैं यहाँ। तो 5 इज इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा, क्यू आर। क्यू आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, 5, मतलब ये कितना आ जाएगा, 5 सेंटीमीटर। थर्ड साइड हमको फाइंड आउट हमने कर लिया। अब हम लोग देखेंगे कि हमको फाइंड आउट करना क्या है। हमें यहाँ पे tan P minus cot R की वैल्यू, तो सबसे पहले हम tan P को फाइंड आउट करेंगे। tan P क्या होता है, तो फिर वही पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल। यहां पे हम लोग देखें तो tan, ये पहला वाला क्या होता है हमारा sine, दूसरा वाला हमारा क्या होता है कॉस, तीसरा वाला हमारा क्या होता है tan। तो tan इज इक्वल टू क्या होता है, परपेंडिकुलर बाई बेस। अब हम किस एंगल के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, एंगल P। अगर हम एंगल P के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं तो एंगल P के जस्ट सामने वाली साइड कौन सी है, क्यू आर, और जो कि क्या है हमारा 5, तो ये हमारा क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर। तो बेस हमारा क्या हो जाएगा 12, ये हमारा परपेंडिकुलर हो गया और बेस हमारा कितना हो जाएगा 12। tan P हमारा कितना आ जाएगा 5 बाई ट्वेल्व। अब जस्ट सेकेंड वाला देखते हैं, कॉट आर हमें निकालना है। अब हमें क्या फाइंड करना है, कॉट आर। तो कॉट आर, अब आर के रिस्पेक्ट में हम बात करेंगे और कॉट होता क्या है, टेन का जस्ट अपोजिट, मींस कॉट क्या हो जाएगा, बेस बाई परपेंडिकुलर। अब अगर हम आर के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो आर के जस्ट सामने वाली साइड कौन सी है, 12, तो ये क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर, तो बेस क्या हो जाएगा हमारा 5, तो 5 हमारा बेस हो जाएगा और परपेंडिकुलर अब हमारा कितना हो जाएगा 12, तो ये क्या आ जाएगा 5 बाई ट्वेल्व। हमें क्या करना था, tan P minus cot R, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी थी। तब हम यहाँ फाइंड आउट करेंगे tan P हमारा, tan P कितना है 5 बाई ट्वेल्व, कॉट आर कितना है 5 बाई ट्वेल्व, आंसर कितना आएगा हमारा 0। क्लियर? मतलब यहाँ पे हमें दो साइड गिवन होगी, तो सबसे पहले हम लोग पाइथागोरस थ्योरम यूज करेंगे और थर्ड साइड फाइंड आउट करेंगे। उसके बाद जो भी ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो पूछा जाएगा उस एंगल के रिस्पेक्ट में हम परपेंडिकुलर और बेस को लेंगे और फिर वैल्यूज को पुट अप करेंगे। क्लियर?
अब हम लोग यहाँ पे NCERT के क्वेश्चन नंबर थर्ड पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा, थर्ड हमारा क्वेश्चन यहाँ पे गिवन है sine A is equal to three by four और हमें कैलकुलेट करना है cos A and tan A की वैल्यू। क्लियर? देखो हम यहाँ पे, हमें यहाँ पे दिया हुआ है sine A is equal to three by four. तो यहाँ पे देखो अगर यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, sine, sine दिया हुआ है। क्लियर? देखो sine हमारा दिया हुआ है और हम ये जानते हैं कि sine, अगर हम ये देखें कि हमारा जो sine हमारा होता है तो हम इसको लिख सकते हैं P B V H S B, मतलब sine हमारा किसके इक्वल होता है, अगर हम लेट कर लेते हैं, let sine A is equal to three by four. अब थ्री बाई फोर को हम तो किसके इक्वल दिखा सकते हैं, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस। अगर हम चाहें तो यहाँ पे थ्री के बाई फोर के कांस्टेंट के लेकर के हम दिखा सकते हैं, लेकिन फाइन लास्ट में जाकर के ये कांस्टेंट क्या हो जाता है, कैंसिल। तो हम बिना कांस्टेंट के यूज को यूज करेंगे। हम लोग sine ए को क्या, sine ए की वैल्यू क्या दी है, थ्री बाई फोर, और three by four is equal to क्या हो जाएगा हमारा, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस। अब इस ट्रायंगल को देखो, मान लो हमने यहाँ पे एक ट्रायंगल ले लिया और इस ट्रायंगल में ए, यहाँ बी और यहाँ सी, हमने बी पे क्या ले लिया 90 डिग्री, और sine ए की वैल्यू दी हुई है, sine A, sine A given यहाँ, तो sine ए दिया हुआ है, तो sine ए हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, तो थ्री हमारा क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर, तो एंगल के ए के जस्ट सामने वाली साइड ये है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर, और हाइपोटेनस, हाइपोटेनस हमारा कितना गिवन है यहाँ पे फोर, मीन्स हमें फाइंड आउट क्या करना है हमको, देखो ये हमारा परपेंडिकुलर हो गया और ये हमारा क्या हो गया, हाइपोटेनस, क्योंकि sine A is equal to क्या दिया था, थ्री बाई फोर, और sine ए किसकी इक्वल होता है, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, मीन्स हमें परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस की वैल्यू मिल गई है। अब हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, बेस की वैल्यू, ये हमारा बेस। अब हम बेस की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए क्या यूज करेंगे, पाइथागोरस। तो पाइथागोरस हम ये यूज करेंगे यहाँ, तो पाइथागोरस होता है क्या हमारा, एसी का square is equal to A B का स्क्वायर एंड प्लस बीसी का स्क्वायर। देखो पाइथागोरस में एसी, एसी की वैल्यू फोर, फोर का square is equal to A B हमारा कितना है, ये अननोन है, इसको हम फाइंड आउट करना है। बीसी हमारा क्या है, थ्री, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन, पहले हम इसको लिख लेते हैं, थ्री का स्क्वायर नाइन, ट्रांसपोज करेंगे, sixteen minus nine is equal to A B का स्क्वायर, मतलब ए बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवन, रूट सेवन। क्लियर। अब यहाँ पे हमने बेस को फाइंड आउट कर लिया और बेस की वैल्यू क्या आ गई, अंडर रूट सेवन। हम हमें देख क्या फाइंड आउट करना था, cot, cos A and tan A की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। हम क्या फाइंड करना है, कॉस ए। तो हम यहाँ देखेंगे कॉस ए क्या होता है हमारा, base by hypotenuse, base by hypotenuse.
तो बेस हमारा क्या है? अंडर रूट सेवन, और हाइपोटेनस हमारा क्या है? फोर। सेकेंड किसकी फाइंड करनी है? टेन ए की वैल्यू। टेन ए और टेन क्या होता है? परपेंडिकुलर बाई बेस। तो परपेंडिकुलर हमारा कितना है? थ्री, और बेस हमारा कितना है? अंडर रूट सेवन। ये मैं फाइंड आउट कर रहा हूँ। क्लियर? बस यहाँ पे ट्रायंगल्स में दो साइड अननोन है और दो साइड गिवन होंगे और थर्ड अननोन साइड को हम लोग फाइंड आउट करेंगे। अब अगर हम चाहें तो इसी क्वेश्चंस को हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं। सपोज अगर हम यहाँ पे लेट कर लेते हैं, let sine A is equal to three K by four K, तो यहाँ पे क्या हो जाता? फोर के हम लगा देते, ये हमारा फोर के, तो यहाँ पे क्या हो जाता? फोर थ्री के हो जाता। अब यहाँ पे सिक्सटीन के स्क्वायर, तो यहाँ पे नाइन के स्क्वायर। अब इसको हम ट्रांसपोज करते इधर, तो सिक्सटीन के स्क्वायर में से हम नाइन के स्क्वायर को माइनस करते तो क्या आता? अंडर रूट सेवन और यहाँ पे के बाहर रूट के। अब यहाँ पे जब हम वैल्यू पुटअप करते हैं तो सेवन के बाई क्या पुटअप करते हैं? फोर के, थ्री के बाई सेवन। तो लास्ट में क्या होता है? ये के और के कैंसिल। अगर हम चाहे तो कांस्टेंट ले भी सकते हैं, अगर नहीं चाहे तो हम इसको ना लें। अगर हम के लेंगे भी तो लास्ट में क्या हो जाएगा? के और के cancel, under root seven by four, के और के कैंसिल। क्लियर? तो हम यहाँ बिना <coughs> लिए भी सॉल्व कर सकते हैं और हम कांस्टेंट को लेकर के भी सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट, अब हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर जो कि हमको गिवन है यहाँ पे फिफ्टीन कॉट ए, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर में गिवन है fifteen cot A is equal to eight, find sine A and sec A. देखो अब हम cot A is equal to हम क्या लिख सकते हैं? Eight by fifteen. Fifteen cot A equal to eight दिया तो कॉट ए इक्वल टू ये मल्टीप्लाई में इधर ट्रांसपोज करेंगे तो डिवाइड में। अब अगर हम ये देखते हैं, अगर एक ट्रायंगल्स है हमारे पास, क्लियर? अब एक ट्रायंगल हमारे पास है जिसमें कॉट ए और कॉट होता क्या है? पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल। कॉट हमारा क्या होता है? टेन का अपोजिट, और टेन क्या होता है? बेस बाई टेन हमारा होता है परपेंडिकुलर बाई बेस, तो ये क्या हो जाएगा? बेस बाई परपेंडिकुलर। मतलब कॉट ए की वैल्यू क्या होती है? बेस बाई परपेंडिकुलर। अब इस ट्रायंगल में suppose A B C, right angle हमारा किस पे है? बी पे। और हम किसके रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं? एंगल ए के रिस्पेक्ट में हम बात करेंगे यहाँ पे, तो ए, तो ए के जस्ट सामने वाली साइड हमारी क्या हो जाएगी? परपेंडिकुलर। ये, ये हमारा हो जाएगा हाइपोटेनस और ये हमारा क्या हो जाएगा? बेस। तो परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर हमारा कितना दिया हुआ है? फिफ्टीन। बेस हमारा कितना है? एट। हमें सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना है? हाइपोटेनस। हम पाइथागोरस थ्योरम यहां भी यूज करेंगे, तो एसी का square is equal to A B का स्क्वायर प्लस बीसी का स्क्वायर। क्लियर? अब देखो एसी की वैल्यू क्या है हमारा, एसी फाइंड आउट करना है हमें, एसी का स्क्वायर। ए बी की वैल्यू हमारी क्या है? एट, एट का स्क्वायर। बीसी हमारा कितना है? फिफ्टीन, फिफ्टीन का स्क्वायर।
तो यहाँ पे AC का स्क्वायर इज इक्वल टू 8 का स्क्वायर 64 एंड 15 का स्क्वायर 225। इन दोनों को ऐड करेंगे कितना देगा 289। AC का square, AC is equal to under root में 289 और अंडर रूट 289 की वैल्यू 17। अब AC की वैल्यू आ गई, कितनी आ गई, हाइपोटेनस की वैल्यू 17। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है इसमें, sine A, sine A. तो sine इज इक्वल टू हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो हम लिख लेंगे परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। परपेंडिकुलर की वैल्यू 15, 15, हाइपोटेनस की वैल्यू 17, 15 बाई 17। दूसरा हमारा क्या है, sec, sec A is equal to, तो सेक किसका रेसिप्रोकल होता है, सेक किसका, कॉस का, और कॉस हमारा क्या है, बेस बाई हाइपोटेनस। तो सेक क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस बाई बेस। हाइपोटेनस की वैल्यू 17 और बेस की वैल्यू 8, 17 बाई 8। क्लियर? तो यहाँ पे हमें हर एक क्वेश्चन में इसी तरह फाइंड, फाइंड आउट करना है। दो साइड्स गिवन होगा और थर्ड साइड को हम पाइथागोरस से फाइंड आउट करेंगे। उसके बाद हम ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज को फाइंड आउट करेंगे। विद हमें ध्यान क्या देना है, किस के, किस एंगल के रिस्पेक्ट में वो हमसे पूछ रहा है। जिस एंगल के रिस्पेक्ट में पूछा जाएगा जस्ट उसके सामने वाली साइड ही क्या हो जाएगी, परपेंडिकुलर, और दूसरी वाली साइड बी। नाउ अब ला नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर 5। अब क्वेश्चन नंबर 5 में आप देखोगे यहाँ पे मैं क्या दिया हुआ है, sec, sec theta is equal to thirteen by twelve. Clear? अब देखो अगर हमें सेक दिया हुआ है, अगर हमें सेक दिया हुआ है सेक थीटा, तो अगर हम बात ये करें कि P B P H H B, मतलब सेक किसका रेसिप्रोकल होता है, सेक किसका रेसिप्रोकल होता है, कॉस का। सेक किसका रेसिप्रोकल होता है हमारा, कॉस का। जैसे देखो अभी जस्ट इसके पहले वाले क्वेश्चन में हमने क्या दिखाया था, सेक, सेक दिया था, हमने किसका रेसिप्रोकल लिया था, कॉस का। तो सेम यहां भी है, हमें क्या दिया हुआ है, सेक। तो सेक किसका रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल होता है, कॉस का, और कॉस हमारा क्या होता है, बेस बाई हाइपोटेनस। तो सेक हमारा क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस बाई बेस। मतलब हम यहां पे देखेंगे तो एक ट्रायंगल, सपोज हमारा ए बी सी एक ट्रायंगल गिवन है। अब इसमें यहां पे अब एंगल की वैल्यू क्या दे दी हुई है, थीटा। अब एंगल क्या दिया हुआ है हमारा, थीटा। तो sec theta is equal to thirteen by twelve means thirteen हमारा क्या है, ये 90 डिग्री है, तो जस्ट इसके सामने वाली साइड हाइपोटेनस, हाइपोटेनस कितना गिवन है, 13, और बेस मतलब जो थीटा है जस्ट उसके सामने वाली साइड क्या हो जाएगी, परपेंडिकुलर, मतलब ये हमको फाइंड आउट करना है। और बेस कितना हमको गिवन है यहाँ पे, 12, ये गिवन है, बेस हमारा 12 गिवन है हमको।
अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे हम देखेंगे तो sec theta is equal to hypotenuse by क्या होता है हमारा बेस। सेक थीटा हमारा क्या होता है, हाइपोटेनस बाई बेस। तो यहाँ पे थर्ड साइड हम पाइथागोरस पहले यूज करेंगे, एसी का square is equal to A B का स्क्वायर प्लस बीसी का स्क्वायर। एसी हमारा क्या है थर्टीन, थर्टीन का स्क्वायर। ए बी हमारा क्या है ट्वेल्व, ट्वेल्व का स्क्वायर, बीसी का स्क्वायर। थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, थर्टीन का स्क्वायर हम करेंगे सबसे पहले, ये क्या जाएगा वन सिक्सटी नाइन, ट्वेल्व का स्क्वायर one forty four plus B C का स्क्वायर। ट्रांसपोज करेंगे one sixty nine minus one forty four is equal to B C का स्क्वायर। तो बीसी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बीसी का स्क्वायर पहले आएगा ट्वेंटी फाइव और बीसी की वैल्यू आ जाएगी फाइव, मतलब बीसी परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी आ जा रही है यहाँ पे फाइव। देखो अब यहाँ पे हमारे पास ट्रायंगल के तीनों साइड फाइंड आउट हो गया हमारे। अब हम लोग यूज करेंगे तो हमें क्या बोला, calculate all other trigonometric ratio, मतलब अब सभी फाइंड आउट करने हैं। सिक्स दिया हुआ है और रिमेनिंग फाइव हमको फाइंड आउट करने हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे किसकी, sine ए की। Sine A is equal to क्या होता है, तो sine क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। अब sine ए, तो लेकिन यहाँ पे sine की जगह हम लोग क्या लेंगे, एंगल ए ना लेकर के हम यहाँ पे क्या ले लेंगे, sine थीटा, क्योंकि किस रिस्पेक्ट में हमको बात करनी है, थीटा के रिस्पेक्ट में बात करनी है, और थीटा हमने क्या ले लिया ये, तो थीटा, तो sine थीटा, तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो जस्ट इसके सामने वाली साइड क्या है, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है फाइव और हाइपोटेनस हमारा कितना है थर्टीन, तो sine थीटा की value five by thirteen. Next हम किसकी बात करेंगे अब, कॉस थीटा की। कॉस हमारा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनस। बेस हमारा कितना है ट्वेल्व और हाइपोटेनस हमारा कितना है थर्टीन, ये क्या हो जाएगा ट्वेल्व बाई थर्टीन। नेक्स्ट हम किसकी बात करेंगे, टेन थीटा की। टेन थीटा हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाई बेस, तो परपेंडिकुलर बाई बेस, परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है फाइव और बेस की वैल्यू क्या है ट्वेल्व, फाइव बाई ट्वेल्व। क्लियर। अब हम जस्ट अपोजिट sine, इसके बाद अगर हम देखते हैं तो क्या आता है हमारा कोसेक। कोसेक किसका अपोजिट होता है, sine का। तो sine हमारा क्या था, perpendicular by base, sorry perpendicular by hypotenuse, then hypotenuse by perpendicular, this is thirteen by five. Next cos, तो यहाँ पे सेक की वैल्यू हमें पहले से ही क्वेश्चन में गिवन है, अगर हम सेक भी निकालना चाहें तो सेक हमारा क्या हो जाएगा, hypotenuse by base, thirteen by twelve, और लास्ट हमारा क्या है कॉट। कॉट किसका रेसिप्रोकल होता है, टेन का। टेन क्या है हमारा, परपेंडिकुलर बाई बेस, तो base by perpendicular, this is the twelve by five. Clear. ये हमारे रिमेनिंग ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज फाइंड आउट हो गए। तो अब आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सरसाइज 8.1 के रिमेनिंग क्वेश्चंस को कवर करेंगे और दो से तीन वीडियोस में हम इस चैप्टर को NCERT वाला पूरा टॉपिक कवर कर लेंगे। Okay, thank you.